नमस्कार सांथियों और मेरे प्यारे विद्यार्चियों और प्यारे पालिकों मैंने आपसे वादा किया था कि मैं आपके सामने उन कारणों को और जिसके कारण आपके बच्चे पढ़ नहीं पाते और उन उपाय को जो आप एडॉप करकर अपना कर अपने बच्चों को पढ़ा सकते वो दोनों ही पेश करूँगा मगर समय की कमी के कारण मैं ऐसा नहीं कर पाया तो सबसे पहले छमा पढ़ारती हूँ आपसे देखिए आपके बच्चे कभी पढ़ नहीं सकते और आपको थोड़ा सुनने में अजीब लगता है पर यह ऑप्जर विशन है आपके बच्चे कभी नहीं पढ़ पाई है रीजन यह है कि आपके पास समय नहीं है, आपके पास इतना भी समय नहीं है कि आप ये वीडियो भी पूरी देख लेए, तो आप सोच सकते हैं कि आपका बच्चा कैसे पड़ेगा, फिर आप बच्चों से आशार रखते हैं कि वो सीरी आपको टॉप करके दिखा दें, से सोसाइटी जो हम बच्चे को दे सकते हैं, देखिए, तो इसमें में कारण यह है कि हम बच्चों के साथ करते क्या हैं, हम बच्चों के साथ क्या करते हैं, हम बच्चों को बिलकुल अपने जैसा बनाने की कोशिश करते हैं, मतलब बच्चों को कुछ अलग से करने की अध वो दरसल में हमारी फोटो कॉपी बन जाते हैं। जैसर मानली जै मेरी किराने के दुकाने, बच्चे आप आतले कला मैं कर रहा हूं, जितना बज़े उठता हूं जो कर रहा हूं वह सब सिका दिए मैंने बच्चा किराना, मान लीजिए मैं ठेलर लगाता हूं सबजी बेशता हूं मैंने बच्चे को सारी चीजे वह आपकी फोटो कॉपी बन जाएगा इसके ब्यॉण कुछ करने के लिए उसको बच्चे को करने दीजिया ठीक है को आमिकान की तरह नहीं कि वह जो अच्छा लगे वह पढ़ाई किसी बच्ची नहीं लगते हैं तो पहली बात तो यह नहीं तो आप अपने जैसा उसको बच्चे को ढालेंगे तो आपके जैसा बन जाएगा और फिर तो आप समझ सकते हैं कि बहुत अपने आप में ब्रॉब्लम होती ही हो दूसरी बात यह कि देखिए पुरातन काल में एक सिक्चा व्यवस्ता होती है मतलब गुरू अपने सिस्ट को अपने से भी श्रेष्ट बना देते थे जैसे रिशी मुनी के आश्रम में जब पढ़ने जाते थे महराजा राजाओं के बच्चे तो उनको वह अपने से भी श्रेष्ट बना देते इसके ब और गुरूं कर बेटने का सतान, वो राजा से उपर होता था और जो गुरु बोले उस्टान हो होता है मतलब इंडर्वेक्ली जो थोड़ा सा website करन करें हम आजकल की बात करें यह होता क्या है आप आपका बच्चा पढ़ लिए अच्छे महेंगे स्कूलों में उसका दाखले करा देती हैं अब यह है कि थीक है स्कूल से हमारी त्रप्ती कम होती है बच्चा पढ़नी रहा कोचिंग भी बेशने उसे थीक है इसकूल की फीस हमने बढ़ दी दो हजार तीन हजार पांच हजार बढ़िया है अच्छे स्कूल में डाल दिया नामी स्कूल में लगना चाहिए कि मेरा बच्चा नत्तू स्कूल में पढ़ता है भत्तू में पढ़ता है फ्रबूति आ कानवें डाल दिया सबका हाल एक जैसा ये फिलासों में दुख दूख बढ़ता है नहीं पढ़ता किसी स्कूल को कोई खास मतलब नहीं ठीक है आप जानो आपका काम जाने अच्छा पेरेंट्स टीचर मीटिंग के नाम पे आपको गुला के एकात बार इस्कुल वाले जलील कर देंगे ठीक है ठोड़े जद्दार है तो आप साथ जाना भी बन कर देंगे उन मीटिंगों पर ठीक है क्योंकि आप बच्चे को यह अब पता नहीं आप पूछ क्यों नहीं पाते हैं कि फिर आप क्या करते हो बच्चा 5-6 गंटे आपके पास भी रहता है अगर इतना ही गर्वा पाते आप तो मतलब क्या है यह इसी चीज है ठीक है वो क्या होता जब बड़े-बड़े स्कूल हैं बड़े-बड़े कांच के सब्सक्राइब तो फिर आप भी महां तो आप समझ सकते हैं आप उनको खुल के अंदर जाने फिर उतनी भी आदमी में काबलियत होती है थोड़ा मिचके चार्ट भी होती है नहीं हो पाता ठीक है अब क्या करते हैं आप इसका निवारण अपने आजू-बाजू में एक मुन्नी चमेली टाइप से कोई टीचर विचारी मेरी बेन कोई भी डूंडी और तूनके आप वहां कोचिंग बेजने लगे ठीक है कोचिंग वाले करा है ठीक है उन्हें उन्हें जो पढ़ाना था गलती कर जाते हैं कि एक जिसको आप सूच ची है कि अपने बच्चे का जीवन सूपरा एक अच्छा टीचर एक अच्छा ट्यूटर डूंड़े आप गलती कर जाते हैं वो किसी को पार्ट टाइम पढ़ाना होगा फलाने को बच्चा पढ़ रहा है यह है इस टाइप से आपने फिर दाखिला करा दिया पैसे कि आप सिक्षा के लिए नहीं भी है तो दाल दाके भी कहीं कराई देंगे एकमिशन कोई आवश्यक नहीं है कि अडूसी को बच्चा कहीं पढ़ता अच्छा पढ़ लिया तो आपको बच्चा भी पढ़के उसी स्कूल में उसी कोचि आपके अपने बच्चे को पढ़ा पाता हूं मेरे बच्चे बढ़िया है और वही जान वही नॉलेच क्यों पढ़ पाते हैं मेरे बच्चे अग्सार ऐसा होता है चराग तले अधिना मेरे दो बच्चे हैं एक विराज और एक माई और तिके इश्वर की किरपा और पर वो तो आपको उपर हो मेरे उपर सब को उपर होनी चाहिए दूसरा मेरी मेहनत और बच्चों की मेहनत है ना मेरा अनुभाव लगबद 30 साल हो मुझे पढ़ाते हुए वनभव और डेफिनेटली बच्चों का की मेहनत डिस्यूप्लीन है वही सारी चीजें आपके साथ बाढ़ रहा हूं एक सीरीज है थोड़ा थोड़ा दो चाल चाल मिंट कभी आपके खराब करके आपको चीजें बता दरूंगा अभी भी वही समझान है देखें आपको आपको आपके बच्चा को पढ़ाने नहीं आपको समय कीमती है नहीं है फिर को बच्चा पड़ी मी सकता ना, ठीक है, दीक है, मैं भी थोड़ा बहुत मुबाइल चला लेता हूं, भागी कुछ कर लेता हूं, जादर तर टाइम, मैं अपने बच्चों के साथ इस्पेंट करता हूं, बस, ठीक है, चितना होता है, कोशिश करता हूं, कम से कम, ठीक है, बच्चों के सा of the world ऐसा समझ लीजिए अगर आपको शंका है इसमें आके मिलिए आप हमेशा आपको स्वागत है आप आके मिलिए ठीक है आपको यकीन हो जाएगा तो में अभी भी आप मेरे साह थें तो थोड़ा सा समय आपके पास हुआ ही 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 कुकु से बचा हुआ है तो आप मेरे साह थे आप मतलब तिल नाव लगबग मेरे वीडियो को नो मिनिट हो चुक है ठीक है मैं खुछ खास आपको प्रोडेक्टिव बताएं ठीक है एक चीज आप से कहीं कि देखिए आप बच्चों को ज्यादा रोकोगे टोकोगे ऐसा में ऐसा करता था में इतने बज उड़ता था व वह आप यह फोटोकॉपी बन जा रहा है आप ऐसा चाहते हैं अगर ठीक है आप डॉक्तर हैं तो आप अपनी फोटोकॉपी बना दीजे डॉक्तर बना दीजे कोई रिकत थोड़ी है फिर उसमें कोई समस्चा नहीं है ठीक है मगर हम जिस सोसाइटी से बिलॉंग्स करते है आप देखते हैं कि वहां पॉसिबल नहीं है हमारी सोसाइटी में क्या है ठीक है और आपके पास पैसा हो तो भी थोड़ा से सोचके देखें कि टाटा अभमानी के बच्चे बनते हैं नहीं है पढ़ते नहीं है क्या सब पढ़ते हैं इतना लागों अजारों करोडों सब्सक्राइब करना है तो मैं देखें एक छोटा सा आपको अगर बात कहना चाहूं कि आप एक अच्छा टीचर ढूंद लीए आपके बच्चे को पढ़ाने के लिए अच्छा टीचर ढूंद लीए बढ़िया है ना दो चार दसतर से पढ़ा रहा हो विचार वो प्रोफे नहीं मिल रही है तब तक वो पढ़ा रहा है ऐसे लोगों थोड़े दूर रही है और दूसरा से स्कूल के टीचर से ठीक है तीसरा हो सके तो थोड़ी जो अगर हाईर क्लास में आप पढ़ते हैं फर्स सेकेंड थर्फ फॉर्फ फिर ठीक है बट आपको कहीं सर मिल रहा है तो और अच्छी बात है अब सर मिलते नहीं है सर इसली नहीं मिलते है क्या है थोड़ी महगी लेवर है आपको वही 2-300 रुपे में अपने बच्चे को पढ़ाना है आप यह कभी सोचते ही नहीं कि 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 आपकी कोई इच्छा नहीं होती ठीक आप अच्छा टीचर ढून भी ठीक है जो आपके बच्चे को पढ़ाना चाहते हो ठीक है उससे आप 40 दिन इंतजार करवागे फिर भी मेरे साथ तो ऐसा ही होता है ठीक है मैं तो अपना बता रहा हूँ ठीक बाकी कुछ लोग भाकिशा लिए वो तो पहले ही रगवा देते हैं जिनको अपनी काबलियत प बच्चे को कलेक्टर बना देगा आप ऐसा सोचते हैं तो दुनिया के सबसे बड़े बेवकूफ आप ठीक है यह पक्का समझ लीजिए अच्छा आपने कभी दिवाली आती है अभी आने वादी दिवाली टाइम निकलते अभी रक्षा बंदन कर दिवाले दिवाली आई है पंद्रागस थे हैं आपने कभी जो फीचर आपके बच्चे को पढ़ा रहा है और आपको उससे आशा है कि वह आपके बच्चे को कलेक्टर बना दे डॉक्टर बना दे आपने उसे याद किया कभी कभी आप पंद्रागस 26 जन्वरी ओली दिवाली पर उसके घर मिठाई के कि लो सार तो वह भी आपके बच्चे का विश्यश ध्यान रखें ठीक है अपने साथ तो पहले होता था अब नहीं होता ठीक है अब ठीक है अब भी पढ़ा देते हैं वह तो पार्मिलीटी है मैं भी अपना जीवन काटना है दूसरों से अच्छा ही पढ़ा रहे हैं दूस सब्सक्राइब होने की कारण है वह यह कि में मार्केटिंग नहीं कर पाया अपनी घुत्की कि आया में ग्रेट टीचर ठीक है वह तो भला हो बच्चे मेरे थोड़े से इतना कि मेरी बात मान लिए और साथ मेरे सम्मान जोए को बच गया बाकि जिन बच्चों को मैंने पढ कई पढ़े थो एक के जो डीचर को बच्चे को पढ़ा रहा है जो आप के बच्चे आपको सोंवीध है कि बच्चे को पढ़ा दी कालेक्टर मन जाय कुछ लायग बने फला न करे यह करे आप कुछ उस्चेटर को आपकी इक्च्छे नहीं होती पैसे देनी की जब तक वह चार बार नाम आगे आप पैजन ही दोगे अच्छा कभी उस टीचर को आप खोली दिवाली कभी कोई त्योहार पे याद कर लीजे एक दो दाइसो रुपए का मिटाई का डिबब दे दीजे तो कुछ विशेश ट्रीट्मेंट तो करें बागे फिर एक सास्त्रों में न गाव दूसरा आजाएगा बेवकूफों की कमी नहीं है इंदोस्तान के जन्संक्या बहुत है ठीक है इतनी से बात है मगर यह चीज आपको समझने में आते ही नहीं समझ में आपके पास टाइम है नहीं आप योग हैं आप काबिल हैं आपने जीवन में बहुत कुछ कर लिया अच ठीक है आप वगर थोड़ा समान भी दे दें साथ में एक तो सबसे पहली बात कि आप कुछ जो पैसे होते हैं वो तो उससे समय से दें पूछ के रहें कि और ठीक है आपने बोला उसने बोला कितने आपने कहा कितने रुपे उनोंने कहा हजार आप यह ग्यारा सो दीजी उस ठीक है या आप चाहते क्या है कि 200 रुपे अपके बच्चे को कलेक्टर बना दे तो आप बिवखूफ हैं फिरी में पढ़ाए आपके बच्ची को कलेक्टर बना दे, गदें है थीक है सुनने में अच्छा नहीं लगता बर्ट रियलिटी है थीक है क्योंकि वह मैंने नहीं लिखे देखे शास्त्रों में लिखा है भूके बजन ओए ना गोपाला तो वह टीचर से आप वह दुनिया को पढ़ा था है आप ज्यादा ओवर स्मार्ट बनने की कोशिश ना कर सब्सक्राइब है तो आप क्या चाहते हैं आप यह चाहते हैं कि आपके बच्चा पढ़ भी ले और आपको कोई पैसा कर्चा ना हो है ना तो ऐसा संभव नहीं देखिए अच्छे टीचर क्या सोसाइटी से धीरे-धीरे प्राब्लम है अपने आप में आप उससे रेगोग समझदार पैरेंट्स हैं ठीक है वो रेकुनाइज करें उस चीज को दूसरा है कि एक अच्छा टीचर ढूल लीजिए आप यह से नहीं देखिए पूरे हिंदोस्तान को मैं नहीं पढ़ा रहा है मैं तो गिंती के दर्स बच्चों को पढ़ाता हूं मान लीजिए ठीक है त थोड़ा सा यह करें दूसरी चीज देखिए पंटिनुटि आपके बच्चों को कंटिनुव होना चाहिए कहीं भी क्लास में जाकर ऐसा नहीं थोड़ा सा आप समय देंगे बच्चों की प्रॉब्लम सुनेंगे समझेंगे उनकी कॉप्रेट करेंगे तो बिल्कुल आपके थी अच्छा पढ़ लेंगे। और इक जैसे हमें अपनी सैथ बनाना है न मुझे वीकमेह सोजेव बढ़िया अंगे वैसा ही पढ़ाई है एक दिन में दो दिन में आप आशा रखते हैं कि मेरा बच्चा पढ़ने लगे इस नौट पॉसिबर क्योंकि देखिए क्या है कोरोना के बाद एक एसी स्थिती एक एक एसा होलो निर्मित हो गया कि बच्चों कुछ आता नहीं है जैसे मैं आपको कि क्या करा हूं मुझे कभी कभी ऐसा लगता है ठीक है तो ऐसे बच्चे भी है अब उनका क्या फ्यूचर है अब वो तो इश्वार जाने क्या होगा तो गल्दी अदर असल देगी हमारी कोरोना सब बन था बट कोचिंग स्कूल सब से पहले बन आपने भी इंज्वाय करा इसकूलों की फीस नहीं देना थोड़े से कहीं से मेसे जा रहा है कुछ है ठीक है तो आपके घर के आजू बाजू कोई गरीव होता कोई टीचर मेरे जैसा आप अपने बच्चों को भेज सकते थे बट वो सब बन तो बन इसकूल बन तो बस पढ़ाई बन ठीक है देखिए हमें भी समय मिला हमें समय मिला परिशान बहुत हुए हम ठीक है शायद देशा समझ लें आप प्रत्यक्ष के खानी कमानी लब जो निवाला ये वह भी सब आगभी निवाला दक हमें खा लिया कि इसके बाद क्या खाएंगी हमें मालुक है तो टीचरों का हाल तीन साल में य मेहनत करते हैं कि टीचर से ज़्यादा मेहनती कोई होता नहीं है अगर यह दोनों चीज़े आप कंक्लूड कर पाए तो आपको बच्चा पढ़ देगा तीसरी चीज़ है टाइम आप अच्छा टीचर ढूल लिया आप उसके पास गया अब बोले बस सर यह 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 सितंबर चल रहा है मार्श में पेपर आप इसको पढ़ा दो तो आप सोची खोदी बेवकूफी कर रहा है बच्चा पढ़ता नहीं है वैसे ही उसके बेसिक कुछ कुछ किलियर नहीं है छे महीने में अब वो टीचर भी कुछ कर नहीं पाई तो बच्चों को आपको अगर उनका बेस के लिए रहे छटवी साथवी आटवी पांच वी चोथी अगर वहां से किसी अच्छे टीचर नहीं पढ़ाया तो आप समझी खुद फेस कर लेगा प्रॉब्लम ठीक है बाखी देखिए दुनिया है बच्चे पढ़ते रहेंगे आपको पता भी नहीं चलेगा दीरे-दीरे बड़े हो जाएंगे और एक दिन ऐसा आएगा कि आप देखेंगे कि बच्चा इतना बड़ा हुआ ऐसा तो कुछ आता नहीं है मगर तब तक गोध देर हो चुकी जिल्षी रोटी चु बनती है वह भी अपने जीवन पूरे जीवन बार मेंगे ड़ा आता जो बोहेंगे को बड़ा कर दो दैखिए है कर दो देक जीवन ऐसा जबसे सड़ाइं टिल्टोइब helemaal करकि अइसा प्षेए यह आई यह है के बार बार आपनी बातो कु दोरा पहाना पड़ रहा है यह एक अच्छा टीचे डूनी और अच्सीज की सब्देख़ी कीमत होती है अलू 20 रूपए किलो मिलता है आपको सेव 120 रूपए किलो मिलता है तो अपेट मत करिया है याद महीं है न दो तो देखिए नोकरी धन्दा यह सब बाग की चीज़े हैं है ना देखिए अकसर पैरेंट्स कहते हुए आते हैं सब में तो अच्छा यह सब चीज़े अच्छे पड़ता है बस इसे मैस नहीं आती अच्छा मेरी मेरी कोचिंग में ऐसा कोई बच्चा नहीं होगा जो महस नहीं पड़ता है अब जब माइंड पड़ता है तो बागी सब्जेक को उस मेरे पकड़ के साथ में चलने लगते हैं तो यह चीजे चोटी चोटी कंपनूट करती हैं अब परेंट्स आए बच्चे को मैस नहीं हा रही है, तो उसके नहीं आता, सुनके आपको भी अच्छा नहीं लगे, जिसे मैस नहीं आ रही है, उसके कुछ नहीं आ रहा है, क्योंकि इसकोलों में क्या होता है, रिवीजन ही, पांट सोश्चन का लानकल टेस्ट, वही टेस्ट के आप भी खुश है, ना, कोरोना में जैसे मार्शीट मिल रही थी, बढ़िया, ठीक है, यह फलाना, यह एवरेज और असिस्मेंट और फलाना यह से करके आपको पढ़िया, मार्शीट मिल गए तीन साल, आप भी सुखी, बच्चे भी सुखी, पढ़ा किसी नहीं कुछ नही एजूकेशन के बरवादी के लिए भी याद रखा जाएगा, क्योंकि जो चट वी, साथ वी, आट वी, नवी, दस वी, जो बच्चे कोरोना के साथ निकल के तीन साल आए हैं, उनका पढ़ना थोड़ा सा मुश्किल हुखाएगा, अगर उनके पैरेंट्स ने ध्यान नहीं खुक है, जिसके कारण, खुद मुश्किल है, अगर आपको बच्चा नहीं पढ़ेगा, आपको खुद के कारण नहीं पढ़ेगा, क्योंकि बच्चा decision मेकर थोड़ी है, decision तो उसके सारे आप लेते ह硬, क्यो लेचान आप, आपने उसको na school में admission करा दिया, बिचारा करीब सब लगबाती है ना बड़े-बड़े स्कूलों के बच्चे बच्चा जाने आप जानों सब बेतर जानते हैं आपको यह चीज पता नहीं चलती है है ना हमने देखिए है कि इसा सिस्टम हमारे स्कूलों ने जनरेट कर लिया है कि आपका बच्चा पढ़ता है या बुरा ठीक है आपको पता नहीं चलेगा पता इसलिए नहीं चलेगा कि कुछ इंटर्नल असिस्मेंट के नंबर होते हैं इसको ले देते हैं अध्वी तक बढ़िया हमारे सरकार की पॉलिशी ने तक में नहीं पर जाते हैं नहीं करते फेलम लुग happy तो फेलम करेंगे नहीं तो पता किसे चलेगा ठीक है कि आपको बच्चा अच्छा पढ़ता या नहीं पढ़ता इंटर्नल अशिस्मेंट में उ तो आप सोचो एक बच्चे को क्लास में आते हैं सबको पता चल जाते हैं 50% तो यह तो फिरी के मार्क्स हैं है ना सबको मिल जाते हैं अब उसके बाद बच्चा अगर 60 65 से पास हो रहा तो आप सोच लीजे आपको बच्चा कुछ नहीं पड़ा ठीक है इन दिनों में कम से कम जैसा पेटान है उसमें आप यह मान के चलिए आपके बच्चे के 92-94 परसेंट आने चाहिए ठीक है वह बिल्कुल आएंगे और आप ही सकते कोई ऐसे बड़े परसेंट नहीं होते मैं बताई दिया आपको 55 परसेंट तो वैसे यह जो सबको मिलना है जो बच्चा पास होग है था कि बच्चे का मोराली रेंडा यह यह हमगा सही डिसकरेज कर लेते हैं अब गिया मत्यों किया रखते हैं चोटा रेथा है यह झे भूल जा यह जहीं आटाली अब आप नोर्ट नाम रखा है आपने जो इस निर्टेंशन से रखा है मेरा बच्चा है एक यूनिक मतलब आप समझते हैं सबसे अच्छो बड़ उसकी जो में थीम है उसकी एजूकेशन उसके लिए आप क्या करते हैं आपने एक दो कोड़ी के स्कूल में नक्तु भत्तु बर्वुतियम उसका एडमिशन करा दिया फिर आपने उसको कोई दो कोड़ी का टीचर बाव करने नहीं भूलते आप बिल्कुल बाव करते हैं सब्सक्राइब दरीब बुल्दा विचारा भू के पेट मरियल सा टीचर हजार रुपे दे ले हजार तो भूत हो गए पांस से ले ले ना वह भी आपकी इच्छन हो रहे देनी का ठीक है इस जंग से वह टीचर भी आप फिर कितना पढ़ाएगा आप जानिये वह जाने ठीक है अपना तो कोई विश्य नहीं है में तो आप सोचके चलिए कि कुछ पीचर जिनगी बर रहा हूंगा क्योंकि आदा थे वह पढ़ाना बट यह है कि बस आप इच्छा इतनी है कि अपने बच्चों को पढ़ाना आपके बच्चे अगर मेरे बच्चों के साथ पढ़ते हैं तो आपका सोब आग गए उनका सोब आग गए ठीक है मेरे और मेरे बच्चों को कोई खास उससे ना तो फर्क पढ़ता है ना कोई लेना देना है ठीक है पढ़ते हैं आपके बच्चे मेरे बच्चों के साथ इस पढ़ते हैं फिर आप पढ़ा हो ना कहीं भी पढ़ाओ क्या दिक्कत है समय बताएगा वो तो सब चीजे हैं सो मैं आपको बाइट जरूर करता रहूंगा अपनी बातें आपके सामने जरूर रखता रहूंगा थोड़ा वुद्धाता रहूंगा बट यह कि देखिए हो सकता आपको सुनने में अच्छा भी न लगे क्योंकि क्या सत्य होते हैं गाली वक्के वाले ही नहीं दी जाएं वो बुलता है आपसे के इस स्कूल में में एडिशन करा दो नहीं न आपने देखा पड़ो इस दो बच्चा पड़ता इसमें अपनी नाप कड़िया ही इते वाले में तो पड़ा नहीं ठीक है आपने उसका वहां एडिशन करा दिए कोचिंग यह लाना चमेली चंपा बिल पेज़दो अनारकली ने पास अनारकली बड़ी अनारकली पड़ा रही दो-चार साल पड़ाया आपको समझ में बाद में आया या कुछ नहीं पड़ा आपने बीच में कभी ध्यान नहीं दिया देखिए आपका बच्चा एक एसेट ही आप लिए है ना एक सासुन पूत तो का धन संचे यहा incorpor कोई फायरा ने है Moto coconut अच्छे हैं तो किसा चाहिए तो पेशा कमा लेते हैं पैसा कमा कमा थे फिर पैसा कमाते रहें जीवन इसमे निकल गया में निकला कि तो समझ में आया गोफ सारी भीवारी भी होई इस पैसो कमाने में का जो कमाने थब वहां भी जाएगा दूसरा बच्चे बढ़े हो definit मगर थोड़ा सा ध्यान नहीं दे पाए, अब देंगे, कुछ होता नहीं है, ठीक है, सास्त्रों में देखी लिखा हुआ है, आप पढ़िए थोड़ा हम, साइंस है हो तो, साइंस है आप पढ़ लीजे, बारा साल का अगर आपका बच्चा हो गया है, तो ना आप उसे बिगा मगर एक सवाल का जवाब आप मुझे दीजियेगा, मैंने आपके बच्चे को कलेकर बना दिया, और मुझे में वो सारी टीचर आएंगे, जो आपके बच्चे पढ़ा दिखा के कलेकर बना दिया, अब मुझे क्या? या पहले क्या? है ना? आप समझ सकते हैं कि कोई नहीं है कि मुझे अगर फाइदा नहीं है तो यह मान भी है और देखिए आप बच्चे पढ़ते नहीं है आप देखते सोसाइटी में तो थोड़ा सा जो टीचर्स है ना जिस हम भूल गये पहले खुदा नहीं सारे फलाने फलानी मेडम है तो प्रिंस्पल है तो सम्मान का ही सोसाइटी ने देना बंद कर दिया तो यहीं कारण है कि वो टीचर्स भी इतना इंट्रेस्ट लेते नहीं है आपको बच्चा पढ़े तो ठीक नहीं पड़े तो ठीक और इसकुल वाले जलील भी करते ना आपको पेरेंट्स मीटिंग में कई बार आप जलील होगे अच्छ यह करता हूँ करता हूँ करता हूँ में नहीं करके लाता पहले से कंपलीट कर देते हूं ठीक है तो इन शॉट्ट विशे लंबा है तीस मिट होगा है मुझे बोलते हुए इन शॉट यह कि बच्चे अगर आप उन्हें जादा गाइट खरोगे तो आपकी फोटो कॉपी ब पढ़ाना है ठीक है बच्चे को आप चाहते हैं कि मेरा बच्चा भूत अच्छा करें बेस्ट बिल्कुल पढ़े तो आपको इस टीचर को भी कनेक करना पड़ेगा उसे अपने फैमिली का मेंबर बनाना पड़ेगा जिस सम्मान का अगदार यह वो देना पड़ेगा है न तो आप इन चीजों का ध्यान रखें मैं ऐसी चोटी चोटी वीडियो लेकर यह देखें पहली वीडियो है इसक्रम में मेरी इसलिए मुझे इतना समय लगा उसको कनेक्ट करने में आप लोगों को समझाने में कि मैं वर्ट आई वांट टू तू पैले में चोटी-चोटी स आपको कुछ चीजें बताता रहूंगा मैं या आपको यह डिस्क्लोज करूँगा कि मैं कैसे अपने बच्चों को अच्छा बना पाए या उपढ़ पाए अपने बच्चों में सिर्फ मेने दो बच्चे पेदा करें माई विराज में उनकी बात नहीं करता उन सारे करा वो पढ़ने लाएंगे बट इट विल टेक सम ताइम ठीक क्या अभी तक ताइम भी पढ़ रहे थे वो तो वो जब सब पढ़ रहे थे तो फिर वो ही आप समझते हैं कि चंपा चमेली नहीं पढ़ाया ठीक है इस्कूल में नत्तु भत्तु भरभूतिया मिल गाए अब वो सब पढ़ते रहा है सब कुछ हुआ मगर आप उनकी कॉंसेप्ट के लिए नहीं है बच्चों के वह सारी चीजों में प्रॉब्लम होती तो वो सब क्लियर कराने में समय लगता है ठीक है पढ़ाई एक ऐसी चीज नहीं है कि आप घूल के किसी को भी पिला देंगे कल से पढ़ने लगेगा ऐसा संभव नहीं है ठीक है माइन जो है जो वर्ट करता है हमारा दिमाग वो किस जंग से वर्ट करता है अब थोड़ा सा आपको समझने चाहिए उसका हमारे माइन का लगभग नाइटी एट परसेंट से जादा इस्साद खाली होता है मेमरी कार्ट की तरह बठ आज सारी हमारे दिमाग की मेमोरी हो तो फ्रद्ट वह लाँदशी में हो जाइए थीकए 32 लाग 34 लाग 35 लाग साइन साइं टिवेग मेटर मुझे पता हैं तो आप सोचो दुनिया भर का जितना भी ग्यान है वो इवन एप सिंगल पर्संट कें इस्टोर इन हिस माइंड उसके दिमाग में केवल एक व्यक्ति इस्टोर कर सकता इतना माइंड होता आपके अंदर ठीक है अब जैसे बड़े एक्जाम की बात करें हम तो बड़े एक्जाम में देखिए लोग पूछत जाता है कि कोई सिलेवस नहीं होता इनका सब पूछ जाता है आप इतना याद कर सकते हैं कर सकते हैं कर सकते हैं आप कभी आप बच्चों से मिलिए तो आपको पता चले हिका पड़ाइप यहां बरखेडी जांगिरबाद एशवाब यहां रहके आप वह पड़ाई को समझ नहीं पाते हैं ठीक है दूसरा थोड़ा सा इश्वर ने आपको पैसा दे दिया तो आप फिर पढ़ा एक और बूल जाएंगे ठीक है क्योंकि हमारी साइक्लोजी है पढ़ना हमें सिर्फ गरीब आदमी को पढ़ना है अपने जीवन सुधारने के लिए अमीर आदमी को क्यों हर इंसान को पढ़ना चाहिए है हमारे देश में मूलबू सुविदाएं नहीं है हमारे स्कूल कच्रे के धेर से बुरी स्कूल है जिसमें आप अपने बच्चे को बेशते हैं 5000 रपीज देके उनका आल भी सेम है आप उन टीचर से मिल लिजे जो आपके बच्चों को कर दूंगा कितने अच्छे टीचर साफ के बच्चों को पढ़ाते हैं आपको बिल्कुल रेलाइज हो जाएगा मिली बातों पर फाल तुफीस आप तो बच्चों को थोड़ा सा समय दीजे एक अच्छा टीचर आपको मिल सकता है अगर प्रोवाइड हो सकता है यूआ लग दूसरा बच्चे की बातों मताईए देखिए बच्चे अगर आपसे के फलाना अच्छा है इनका वो एक आंट इसाइग पुराना ट्रेक रिकार्ट देखी टीचर का पहले किसको पढ़ाया कैसा पढ़ाया क्या पढ़ाया एक साल कर नहीं दो चार साल का आप बच्चों सम कि बिचारे को कभी होली Diwali पर कात्बार बुला लिजे अपने गर बुला के खाना इखिला आप पने लिए बनाते है एक बार इसके लिए है एक योलोग और ख्लाले को कुछ भूसा कर से चाहिप बूला लिजे और गारेक्ट इस तरह से आपका बच्चा पहला लेंगा एक बच्चास बच्चों को पढ़ाता है कभी आपकी बीटी फूल ले गई अपने मेडम के लिए कभी सर के लिए चॉकलेट ले गई एश धंग से कभी कुचिंग वाले सर को आपने दिवाली पे रेक मिठाई के डिप वह याद रखींगे क्याद नहीं है फलाना बरसाने ठीक है ठीक है मैं एक बच्चे को जानता हूं बच्चा पढ़ता नहीं था उसके पापा विचारे गाउं में रहते थे दो भाहिर लेके यहां पढ़ते थे मोनेस और सेलेस अब वो मोनेस के पापा दो-चार महीने में कभी आते थे और एकट्टी विचारे फीज दे रहा थे सार चार महीने के पैसे और बस आप मेरे वच्चुप पढ़ा दी अच्छी घासी जमीन थी अभी भी है और आप सोचिए के वो जो पहले बैटी में भी देखी किसी जादन हूं पहले वेक्ती दिमाग में कैसे आई बार ठीक है पहले बैटी वो किसारा में यहां पर हूं नहीं आप जानूं आप देखो आप सब कोछों तो और कितने हुए आपके पैसे चार अजार तो दस अजार है नहीं नहीं लेता बिना मेनत को पैसे इतनी मेली फीसे यह नहीं आप ज्यान लगना बस तो वो वो वन एन उनली एक परसं थे जो मुझे पूरी एप्रिशेट करके गए कि अच्छा बदले में क्या है बदले में आज उनका बेटा जो आटो होता है जोगनू जोगनू आप देखते हैं इंदोर का हेट है उसकी तंखा तक्रीवन आई होप के कुछ पांच लाख रोपे के समझें आप समझें चोटी सी बात है कहा इफेक्ट डालती है वह एंडियर से अंदर से गाहों से आके रहने वाले वेखती है अच्छे से उस चीज को समझें कि हम लोग कुछ भेदबाव करते हैं पढ़ाने में हमारों तो इस्टाइल है पोचिंग इस्टाइल में पढ़ाते दस बच्छे सांथ बेटके पढ़ते अगर एक बार हमने हमने मतलब देखे में अकेला नहीं ठीक है टीचर जैसे आप इसकूल में आपको बच्छा महिनें दो बार अपने टीचर के लिए कुछ ले जाए एक पेन ही गिफ्ट कर सकते हैं वही 10 रुपे का पेना आता आप पीचर के लिए बेज दीजिए ठीक देखे दो चीज़ें तो टाइंग नहीं है वह फाल की पैसा भी नहीं है आपके पास ज्यादा उसको ऐसा नहीं यह में तो इतने बज़े उठता था पांच बजे ठीक है पता चला मेरा दूद का विजनेस है थेलियों को दूद की आप पांच बज़े उठके वह कर रहा है तो वह तो फोटो कॉपी बन जाएगा तो वह सारी चीजों को छोड़के आप थोड़ा पाते हैं क्योंकि हमारी एजुकेशन क्यापिबिलिटी वह नहीं है कि हम राफेल इतनी हाई ली इंडिक्रेटेट टेखनोलीजी को कि एड़प करता है तो हम बना नहीं पाते हैं आज भी कोई एरोपिलीन का इंजन हमारे देश में नहीं बनता वह बहुत सारी चीज़ें मोबाइल फोन जिस पर यह अभी रिकॉर्ड हो रही है आपके वीडियो मोबाइल फोन केमरा बाहर से बन क्याते हैं तो हमारी एजु इसमें हर जगा के लोग मिली में अपको इसका रिजन बताता हूं कि होता यह है कि सरकार रिजेल्ट अच्छा लाने की चक्कर में चुनाव होता है कुछ भी होता है तो क्या होता है जब मैं 10th क्लास में पढ़ता था शायद मैंने 35 चेप्र पढ़े थे आज 15 है तो मैं जिन आफको क्रेक्ट कर दूं कि बच्चो को मैं पढ़ाता हूं उनको ठून डून के बढ़ाता हूं निजिए यह चीजशे को हट यह असरुंग मतलब में पागल हो सब्सेज्स बाड़ल Kansas 69 अबकि और जिए हम समझें को हटी वह MP से यूपी बोल्ट, बिहार बोल्ट, दिल्ली बोल्ट, वो सारे बोल्ट बना लिया हमें, वो सारे बोल्टों में वो जिन्दा है, जब आपका बच्चा किसी competition exam में, कोई exam में बैठेगा, महां के लोग भी आएंगे, कि पेपर रोम सब को देख के बनेगा, आपके बच्चे ने ही है, ना उसने स्कूल में पढ़ा, ना कोचिंग में पढ़ा, अब ये बताओ कि वो बच्चा को competition exam निकालेगा, कि वो दिल्ली का या महाराष्ट का बच्चा निकालेगा, जब वो पढ़ किया रहे, तो जो basic problem है ना, वो इस टाइप की problem है, तो उनको face करना देखी, आपक सब चीज़ों को समझे, जाने, मैंनों फिर कहा आपसे, कोई मैं ये advertisement नहीं कर रहा हूं, मैरा मकसा दे बस last कि अपने बच्चों को पढ़ाना, अच्छे पढ़ते हैं मेरे बच्चे, इश्वर की किरपा है, मेना थे, बच्चों की मेना थे, ठीक है, सब अच्छा पढ़ते जिनको पढ़ा रहा हूं, सब बढ़ियों पढ़ा हैं, कोई दिक्कत नहीं मुझे, किसी कोई शिकार नहीं ना, parents, parents लो तुम बोल तहीं नहीं पढ़ा है, नहीं पढ़ा है, खुद पढ़ा ले तो बच्चों को जैसे पढ़ा है, आए master, है ना, king of education, ठीक है, आया, king of education, master, so, यह एक सुपर क्रिटिकल चीज है, इसना आसान विश्य नहीं है, कि आप अपने बच्चे को कहीं भी बेज दे, है ना, कोई उसको experience नहीं क्या पढ़ा है, आपको पईसा बचाना, बेजो, 500 रुपे लेती ही, वो बेजो, ठीक है, हमारे आल लेंगे, मत बेजो हमार पास तो साइकलोजी ऐसी, दूसरा, दुकान, फिर तुमें लगेगा, हजार हम यहां दे रहा है, दो हजार नहीं है, और अच्छा, दुकान, फिर आप अपने बच्चे को 200 बच्चों को पीछे बिटा देंगे, और चारा बच्चा खोदी दम दोड़ देगा, वहां पर, ठीक ह आपको, आपका बच्चा नहीं पढ़ता, तो सब सब पहले किसे जाएगा, आपको, who is responsible, आप, बच्चा तो बच्चा है, वो उसके कोई खुद के डिसीजन है, आपने जहां बोला, यहां पढ़ ले, पढ़ लिया, ठीक है, आपके पड़ोशी नहीं बोला, है कोचिं अच अच्छा करने, देखे, आप नीम का पेड़ा अगर वो होगे, है ना, तो भाया, वामेयार नीम ही होगेंगी ना, कहीं, आम तो वोग न पाय, ठीक है, आप तुँ आम खावे की उम्मीद मा तरह हो रहे हो, आपन तो जो बात है, वो साफ ही है, वो खुश रहे हैं, ठीक है अगर आपने कुछ अच्छा चाहते हैं, कि मेरा बच्चा फदा न करें, यूनीक हो, नाम रखने से हो जाएगा, है ना, आपने नाम रख दिया, खंड परताप सी, वास, बहुत बढ़िया, नाम रख दिया, अक्षे, ठीक है, अरे, कायल को रख रहा है, अमिताप रख दो को सिताई है बच्चो को, ठीक है, उसके साथ खड़े रही है बच्चो के, ठीक है, श्ट्रॉंग तरीके से, ठीक, तो कहीं से आपको थोड़ा साथ, अगर आप देखें, यह को पार्ट टाइम जोब नहीं है बच्चो को पढ़ाना, कि आपको लगा भी, यह लगा, पलाना कि आरे, इसा है, वैसा है, ऐसा, आप दो मीट कभी देंगे महीने में, एक बार आपने पूछ लिया, ऐसा नहीं, आप सतत सोचते रहेंगे, 24 गंटे आपको यह होना चाहिए, क्यार मेरे बच्चे पढ़ें, कैसे बढ़ सकते हैं, मैं क्या कर सकता हूं उनके लिए, ठीक है ठीक है, मेरे पास क्या है, मेरे पास कुछ नहीं, मेरे बच्चे है, मुझे एनि हाउ उने पढ़ाना है, कुछ भी कर के उने पढ़ाना है, so that मेरे बच्चे पढ़ते हैं, द्यार गिरेग, ठीक है, रिपीट कर रहा हूं, आके मिल लो, ठीक है, द्यार गिरेग, और मेरे ब बातों के साथ आपका भोश समय लिए इसके लिए माफ़ी चाहता हूं अगली वीडियो में आपसे मिलता रहूंगा और भी ज्वलंद विश्यों के साथ नमस्ता